Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज हम करने वाले हैं Economics का इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का chapter number three Indian economy 1950 to 1990। अब ये वो टाइम पीरियड था जब हमारी जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी है वो इम्प्लीमेंट होने से पहले हमारे पास क्या था, और तब का टाइम पीरियड है जब हमारा जो इंडिया है वो इंडिपेंडेंस ले चुका था 1947 के बाद वाला, 1950 से 1990 before the new economic policy. और हम करने वाले हैं इसकी लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन। और जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो है एग्रीकल्चर। तो इसका हम एक रिकैप कर लेंगे line to line. Agriculture sector was both backward and stagnant at the time of independence. It was backward as it exhibit the following features. अब यहाँ पर कहा गया कि जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है वो दोनों था, बैकवर्ड भी और स्टेगनेंट भी। तो जो हमारा बैकवर्ड है, तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा इसमें low level of output and productivity. जो हमारे पास लेवल था आउटपुट का वो भी कम था। जो प्रोडक्टिविटी होती है वो हमारे पास लेवल ऑफ आउटपुट ही होता है, तो वो भी हमारे पास बहुत ही कम था। सेकेंड पॉइंट हमारे पास आता है low level of investment as well as the low level of inducement to invest. इसका मतलब है कि जो हमारे पास इन्वेस्टमेंट था उसका लेवल कम था, और इंड्यूसमेंट का मतलब है जो हमारे पास इन्वेस्ट करने की क्षमता थी वो भी हमारी बहुत ही कम थी। जो हमारे पास थी स्मॉल और स्कैटर्ड होल्डिंग्स थी and on the primitive technology and consequently high cost of production, जिसके पास, जिसकी वजह से हमारे पास जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन थी वो हाई आती थी, क्योंकि जो स्कैटर्ड होल्डिंग्स थी, कोई किसी पर्सन की होल्डिंग्स कोई कहाँ पर थी कोई कहाँ पर थी, तो उनकी ट्रांसपोर्टेशन का आने जाने का खर्चा, और इसी वजह से हमारी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन थी वो भी क्या आती थी, हाई आती थी। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है हमारे पास subsistence outlook of the farmers taking agriculture largely as a measure of subsistence rather than a earning source. जो हमारे पास जो फार्मर वो एग्रीकल्चर को सोर्स लेते हैं as, as a subsistence outlook था उनका देखने का। वो अभी तक कमर्शियल फार्मिंग की तरफ नहीं आए थे। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब यहाँ था कि वो सिर्फ अपनी नीड्स के लिए ही पूरा कर रहे थे। फार्मर्स जो उगाते थे वो अपने खुद ही कंज्यूम कर लेते थे, सेल्फ कंजप्शन के लिए जो वो उगाते थे वो सबसिस्टेंस फार्मिंग थी। तो वहाँ पे वो उसको प्रॉफिट अर्निंग का मीन्स नहीं समझ रहे थे, इसलिए वो हमारे पास बैकवर्ड था। नेक्स्ट हमारे पास आता है वो स्टेगनेंट क्यों था एग्रीकल्चर, हमारे पास स्टेगनेंट क्यों जा रहा था, उसमें ग्रोथ क्यों नहीं थी। It was subjected to an exploitative land revenue system like zamindari system of the system of land revenue which deprived the farmers of their ownership rights and left them with no surplus beyond subsistence. अब हमारे पास एक्सप्लॉइटिव लैंड रेवेन्यू सिस्टम था, ज़मींदारी सिस्टम था, जिसकी वजह से जो ओनर्स थे ना ही उनके पास ओनरशिप राइट्स थे और ना ही उनके पास सरप्लस रहता था, सिर्फ वो अपनी कंजप्शन के लिए ही उगा सकते थे। नेक्स्ट पॉइंट था हमारे पास force commercialisation of the agriculture. अब जो ब्रिटिश इंडस-, टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी उसके लिए हमारे पास क्या करना था, फोर्स कमर्शियलाइजेशन करा जाता था। उनका इम्प्लीमेंटेशन था कि हम सिर्फ इंडिगो को ही ग्रो करोगे आप लोग, और किसी चीज़ को ग्रो नहीं करोगे। और जब इंडिगो एक ऐसी चीज़ है जिसको उगाने के बाद जो हमारी ज़मीन है वो बंजर हो जाती है, उसमें कोई फर्टिलिटी रहती ही नहीं है।
नेक्स्ट है हमारे पास widening gulf between the tillers tillers of the soil and owners of the soil. The tillers had no surplus to invest and the owners wasted their surplus in conspicuous consumption. अब ये पॉइंट बहुत ही समझने वाला है। इसके बीच में क्या था, जो हमारे पास टिलर्स ऑफ द सॉइल थे और जो ओनर्स ऑफ द सॉइल थे। अब टिलर्स ऑफ द सॉइल वो थे जो सॉइल के ऊपर काम करते हैं, सॉइल को ग्रो करते हैं, उसको प्लग करते हैं, उसके ऊपर अपने क्रॉप्स उगाते हैं। और जो ओनर्स ऑफ द सॉइल वो थे जिनके पास उनकी लैंड थी, लैंड की ओनरशिप थी। अब जो टिलर्स थे उनके पास तो कोई सरप्लस था नहीं, लेकिन जो ओनर्स थे जिसके अंडर वो काम कर रहे थे, वो उनके पास जो सरप्लस था वो सिर्फ अपनी लग्जरी या नीड्स को पूरा करने में वेस्ट कर रहे थे, इसलिए यहाँ पर कहा गया है conspicuous consumption. In the view of these issues of the backward and stagnation of the Indian agriculture, the planners of the India introduced a series of reforms which were broadly classified as land reforms और technical reforms. Land reforms को दूसरा नाम भी कहा जाता है इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स। अब जो Indian Economy की जो एग्रीकल्चर की जो स्टेट थी उसको देखते हुए जो उसकी सिचुएशन थी, हमारे पास दो जो है रिफॉर्म, दो रिफॉर्म्स को इंट्रोड्यूस करा। फर्स्ट वन तो थे हमारे पास लैंड रिफॉर्म्स और दूसरा था टेक्निकल रिफॉर्म्स। अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट हमारे पास है लैंड रिफॉर्म्स। लैंड रिफॉर्म्स और institutional reforms aim at reducing inequality in the Indian agriculture and included the following actions by the government. अब जो लैंड रिफॉर्म्स थी इसका मेन मोटिव क्या था, इंडियन एग्रीकल्चर के अंदर जो अनइक्वालिटी आ रही थी उसको रिड्यूस करना, कम करना। और वो कैसे हुआ? फर्स्ट अबॉलिशन ऑफ इंटरमीडिएरीज। इसमें हेडिंग्स को याद रखना, बाकी हम खुद भी लिख सकते हैं बनाकर। Intermediaries between the states and the actual tiller of the soil, जो कि जिसे ज़मींदार कहा जाता, कहा जाता था, उसको अबॉलिश कर दिया ज़मींदारी सिस्टम्स को। जो ओनरशिप राइट्स थे were given to those actually who cultivated the soil, जो यानी कि टिलर्स ऑफ द सॉइल थे जो उसको कल्टीवेट करते थे, उस पर काम करते थे, उस पर क्रॉप्स उगाते थे, उसे ही ओनरशिप राइट्स जो थे वो दे दिए गए थे। एज अ रिजल्ट गवर्नमेंट ने दो ऑब्जेक्टिव अचीव करे, वो क्या थे? To stop exploitation of the cultivators by zamindar. जो ज़मींदारी सिस्टम के थ्रू और जो ज़मींदार के थ्रू कल्टीवेटर्स की एक्सप्लॉयटेशन करी थी वो बंद हो रही थी और धीरे धीरे नेक्स्ट क्या था, give incentives to the cultivators to make improvements on land as its owner. अब जो गवर्नमेंट थे उसने क्या करा, कल्टीवेटर्स को इंसेंटिव देने शुरू कर दिए इम्प्रूवमेंट्स के लिए ऑन the land. किसको? क्योंकि वही ओनर्स ऑफ द सॉइल थे उनको। और इस वजह से क्या हुआ, the abolition of intermediaries meant that some 2 lakh tenants got ownership rights and they came into direct contact with the government for the payment of the land revenue. अब इससे क्या हुआ, अबॉलिशन ऑफ इंटरमीडिएरीज से जो 200 लाख टेनेंट्स थे उसको ओनरशिप राइट मिल गए और वो गवर्नमेंट के साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आ गई for the payment of the land revenue. Next second point हमारे पास आता है ceiling on the land holdings with the view to promoting equity. Equity का मतलब है equality. In the distribution of land, ceiling were imposed on land holding size.
अब सीलिंग का मतलब यहाँ पर क्या है कि एक जो लैंड होल्डिंग का जो साइज़ था, उसकी जो कैपेसिटी थी, उसको फिक्स कर दिया गया कि एक मैक्सिमम लिमिट के बाद आप इतनी लैंड नहीं होल्ड कर सकते। सपोज एग्जांपल कि आप दस एकड़ लैंड होल्ड कर सकते हो, एक बंदे के पास इतना ही लैंड होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उससे ज़्यादा क्या होगा, अगर होगा तो वो गवर्नमेंट ले लेगी और उसको बांट देगी। It implies the fixation of the maximum size of the cultivate cultivable land that an individual or a family could own. इसका मतलब था एक फिक्सिमाइज कर देना maximum size of the cultivable land, कि आप इतना ही लैंड होल्ड कर सकते हो एक इंडिविजुअल या फिर एक family. Land ceiling aims at reducing the concentration of land ownership in the fewer hands. और इसका मेन एम क्या था कि जो कंसंट्रेशन पावर थी ऑफ लैंड होल्डिंग्स वो कुछ ही जनों के पास थी, कुछ ही जनों तक उसकी जो क्षमता है, ओनरशिप की जो राइट्स हैं वो ना रहें, वो बाकियों के पास भी जाएँ। तो इससे क्या हुआ, जो सरप्लस लैंड था वो resume by the government. Surplus lands को गवर्नमेंट ने ले लिया और उसे रिडिस्ट्रीब्यूट कर दिया स्मॉल होल्डर्स के पास, जिनके पास बहुत ही कम लैंड था या फिर जो लैंडलेस लेबर थी जिनके पास लैंड था ही नहीं। नेक्स्ट हमारे पास है consolidation of holdings. With the view to reducing fragmentation, consolidation of holdings was accorded a high priority. अब सबसे पहले हम यहाँ पे मीनिंग समझते हैं फ्रेगमेंटेशन का। फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है फ्रेगमेंटेशन में बटा हुआ, फ्रेगमेंट्स में मतलब छोटे छोटे हिस्सों में बटा हुआ, स्कैटर्ड होल्डिंग्स जिसे हम कहते हैं। और इसी स्कैटर्ड होल्डिंग्स को कम करने के लिए जो कंसोलिडेशन ऑफ द फार्मिंग है वो हमारे पास करा गया। Consolidation is a practice to allot a land to a farmer at a one place for his scatter holdings here and there. It saves the cost of cultivation. इसको हम एग्जांपल से समझते हैं। सपोज आप एक फार्मर हो और आप पानीपत में रह रहे हो और आपके जो लैंड्स हैं वो करनाल के पास, सोनीपत के पास अलग अलग जगह पर हैं। तो अलग अलग जगह पर ना होकर आपको गवर्नमेंट ने आपको पानीपत में ही आपके जो लैंड है उसको अलॉट कर दिया, मतलब जो भी आपके स्कैटर्ड पीसेस थे उसको सब एक जगह ही कर दिया। तो इससे क्या होगा, आपकी कॉस्ट ऑफ द कल्टीवेशन है वो बचेगी, आपके इनपुट्स बचेंगे, आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचेगा, कॉस्ट जो है वो बचेगा। तो इसी तरह ही गवर्नमेंट ने क्या करा था, कंसोलिडेशन कर दी थी होल्डिंग्स की, उसको सारी लैंड्स को एक ही जगह इकट्ठा कर दिया था। और इससे क्या हुआ, बाय 2004 जो one thousand six hundred thirty three lakh of the hectare lands को ब्रोट कर दिया गया, अंडर कंसोलिडेटेड होल्डिंग्स के अंदर आ गया। नेक्स्ट और फोर्थ पॉइंट है हमारे पास regulation of the land rent. To put an end to the excessive and illegal extortions from the cultivator, rents were regulated. Generally, these were not used exceeded one third of the value of the crop.
इसमें क्या हुआ कि रेंट की जो एक लिमिट है वो सेट की कर दी गई, क्योंकि जो कल्टीवेटर्स थे उनसे क्या लिया जाता था, एक्सेसिव रेंट लिया जाता या फिर इलीगल एक्सटोर्शन करी जाती थी। इलीगल एक्सटोर्शन मतलब उन्हें डरा के, उनके धमका के उनसे जो ज़्यादा रेंट है उसके वसूला जाता था। इसलिए गवर्नमेंट ने उसको रेगुलेट कर दिया गया। वो कैसे कि जो one third of the crop value होगी उससे जो रेंट है वो एक्सीड नहीं करेगा। एक बाय जो उसका थर्ड पार्ट था, वन बाय थर्ड जो उसका हिस्सा था, सिर्फ उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तीन में से सिर्फ उसका एक हिस्सा जो है वही रेंट में जाना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट था हमारे पास cooperative farming. Cooperative farming was promoted to enhance bargaining power of the small holders. Collectively the farmers could buy inputs at a lower price and sell their produce at a higher price. अब इसमें क्या था, कोऑपरेटिव फार्मिंग, फार्मर्स जो थे वो कोऑपरेट कर सकते थे, इकट्ठे आ सकते थे। जिनके पास स्मॉल होल्डर्स थे उनके पास बार्गेनिंग पावर थी, इकट्ठे अगर वो सामान परचेज करते थे तो उन्हें सस्ता मिलता था, लोअर प्राइसेस पे उन्हें इनपुट्स वो थे वो कलेक्ट कर सकते थे और अपने जो प्रोड्यूस थे उनका जो आउटपुट प्रोड्यूस हुआ था, उनकी जो क्वांटिटी जो प्रोड्यूस हुई थी, प्रोडक्टिविटी थी, उसे वो किस पे बेच सकते थे, हायर प्राइसेस पे बेच सकते थे। अब ये तो थे हमारे पास कि लैंड रिफॉर्म्स कैसे एग्जीक्यूट हुए। अब नेक्स्ट हमारे पास आएगा partial implementation of land reforms. अब जो पार्शियल वर्ड से ही क्लियर है कि पार्शियलिटी से वो कैसे इम्प्लीमेंट करा गया था लैंड रिफॉर्म्स। अब लैंड रिफॉर्म्स पूरे इंडिया में रेगुलेट नहीं हुआ था, वो सिर्फ कुछ कुछ ही जगह पर हुआ था। यानी कि अगर हमारे पास क्वेश्चन आए कि उसकी लिमिटेशंस क्या थी, अब जो ऊपर हमने पढ़ा वो तो हो सकती हैं कि उसकी एडवांटेजेस कैसी थी, उसकी प्रोसेस क्या थी। अब यहाँ पर आती है limitation of the land reforms हमारे पास क्या थी। Despite the noble objective of the land reforms, these reforms were only partially implemented in the country. जो लैंड रिफॉर्म्स थे उसको पार्शियली इम्प्लीमेंट करा गया, पूरी तरीके से वो इम्प्लीमेंट नहीं करी गई। These were effectively introduced only in the states of West Bengal and Kerala. ये सिर्फ इंट्रोड्यूस करी गई थी in the states of West Bengal में और केरला में ही, सिर्फ वहीं पर ये इम्प्लीमेंट की गई थी। Most of the parts of the country जो लैंड रिफॉर्म्स थे only propagated and not effectively implemented. This was because of two reasons. अब हुआ ऐसा था कि सिर्फ वेस्ट बंगाल और केरला में ही ये इम्प्लीमेंट क्यों हुई, क्योंकि जो अदर जगह पे जो लैंड रिफॉर्म्स थे सिर्फ वो बताए गए, प्रोपोगेट करे गए, वहाँ तक पहुँचे, लेकिन उसको इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट नहीं करा गया। तो उसके रीजंस हम पढ़ेंगे अब आगे। The zamindars in the most cases manage to evict the tenants to show themselves as the cultivators and legitimate owners of the soil. अब क्या हुआ कि कुछ केसेस में जो ज़मींदार थे उसने टीनेंट्स को मना लिया कि वो गवर्नमेंट के आगे उन्होंने ऐसा शो करा ज़मींदार ने कि वही कल्टीवेटर्स ऑफ द सॉइल हैं और वही legitimate owners of the soil हैं, कि वही उसको कल्टीवेट कर रहे हैं और ओनर्स ऑफ द सॉइल तो वो थे ही थे।
अब नेक्स्ट क्या आएगा? The land holders challenge the land ceiling registrations in courts which provided the landlords enough time to evade the Ceiling Act. They managed to register their surplus land in the name of their close relative. अब सेकंड हमने पढ़ा था कि लैंड सीलिंग आ गया था, जो गवर्नमेंट ने लैंड को सील कर दिया था कि इस लिमिट से ऊपर आप लैंड को नहीं रख सकते। तो लैंडलॉर्ड्स ने क्या करा, इस एक्ट से बचने के लिए, उससे टाइम पाने के लिए उन्होंने इसके अगेंस्ट जो है केस जो है वो कर दिया कोर्ट्स में, इसके अगेंस्ट लेटर्स डाल दिए कोर्ट्स में, जिस वजह से अब जो ये गवर्नमेंट का काम था तो सरकारी काम तो हमें पता है कि कैसे होता है, कितनी धीरे होता है। तो इस वजह से उन्हें क्या मिल गया, लैंडलॉर्ड्स के पास टाइम मिल गया इस सीलिंग एक्ट से बचने का। और इस टाइम में उन्होंने क्या करा, बहुत ही अपना तेज़ और शातिर दिमाग उन्होंने यूज़ करा, और जिससे क्या हुआ, जो सरप्लस लैंड्स था उन्होंने क्या करा, अपने क्लोज रिलेटिव्स के नाम पर रजिस्टर करा दिया, जिससे कि उन्होंने आपस में ये डिसाइड कर लिया कि क्लोज रिलेटिव्स के कि ये जो लैंड है वो रहेगा तो तेरे नाम पर, लेकिन वो है किसका, वो रहेगा तो मेरा ही। तो ऐसे उन्होंने कर लिया और इस टाइम का उन्होंने फुलफिलमेंट से अपना यूज़ करा। तो ये दो रीजंस थे जिसकी वजह से हमारे जो लैंड रिफॉर्म्स है वो कंट्री में पार्शियली इम्प्लीमेंट हुए और पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट जो है वो नहीं हुए। दूसरे रिफॉर्म्स हमारे पास इंट्रोड्यूस करे गए थे वो कौन से थे, वो थे टेक्निकल रिफॉर्म्स। अब इसमें क्या था, the problem of the low productivity was tackled by the way of technical reforms. The reforms evolved around the H Y V seeds, use of H V Y seeds along with the chemical fertilizer, insecticides और पेस्टिसाइड्स। अब इसमें क्या था, जो हमारे पास जो लो प्रोडक्टिविटी की प्रॉब्लम आ रही थी उसको किसने सुधारा, टेक्निकल रिफॉर्म्स में जो हमारे पास टेक्नोलॉजी के अंदर जो चेंजेस आए थे उन्होंने। और ये कैसे पॉसिबल हुआ, हमारे पास एच why we seeds के थ्रू, हाई यील्डिंग वैरायटी के जो सीड्स थे उसके थ्रू, और उसके साथ साथ केमिकल फर्टिलाइज़र, इंसेक्टिसाइड से क्या हुआ, जो substantial rise in the level of output हमने देखने को मिला। The rise in the output was so significant that it was called green revolution. अब जो आउटपुट था उसके अंदर इतना ज़्यादा राइज था कि उसको हमने क्या दिया, ग्रीन रेवोल्यूशन का नाम दिया। जो टर्म हमारे पास ग्रीन है refers to the crop and revolution refers to the spurt, और टुगेदर अगर हम इसे इकट्ठा कर दें तो इसका मतलब बनेगा imply a spurt in the crop production. It started happening in the year in 1967 से 68 के बीच में हुआ यह इंडिया के अंदर। इन द ईयर 1967 और 68 में itself food grain production increased by nearly 25%. India became self-sufficient in production of food grains and successfully broke the vicious circle of agriculture stagnation. अब जो टेक्निकल रिफॉर्म्स थे उससे क्या हुआ, हमारी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो लगभग ट्वेंटी परसेंट तक बढ़ गई और इंडिया जो है वो सेल्फ सफिशेंट बन गया इन द फ़ूड ग्रेन की प्रोडक्शन में। और उसने फाइनली जो वाइशियस सर्कल था ऑफ द एग्रीकल्चर स्टेगनेशन, जिसमें ग्रोथ ना हो, स्टेगनेशन का मतलब है जिसमें ग्रोथ ना हो, उस सर्कल को उसने तोड़ दिया और जो एग्रीकल्चर था वो हमारे पास बिल्कुल सही तरीके से राइज होने लग गया। अब नेक्स्ट हमारे पास आते हैं elements of the H Y V technology. इसके अंदर हमारे पास फोर प्रिंसिपल एलिमेंट्स थे, जिसमें पहला है use of H Y V seeds. Since 1965, high yielding variety seeds started replacing the conventional variety. 1965 के बाद ऐसा होने लगा कि जो हमारे simple seeds of the varieties आती थी उसको हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स जिनसे प्रोडक्शन ज़्यादा होती थी उन सीड्स के साथ वो क्या होने लग गए, बदलने लग गए। लोग फार्मर्स जो थे उन सीड्स का यूज़ करने लग गए। H V Y seeds gains popularity for wheat, bajra, rice, maize, jowar, cotton in particular in 18 these seeds which led to a substantial rise in the agriculture output. क्या हुआ, जो एग्रीकल्चर सीड्स थे, जो हमारे पास एच वी वाई सीड्स थे, पॉपुलर किस वजह से होने लग गए, उन्होंने पॉपुलैरिटी गेन की for the wheat, bajra, rice, maize और कॉटन इन पर्टिकुलरली। और इन सीड्स की वजह से हमारे पास क्या हुआ, एक सब्सटेंशियल राइज देखने को मिला हमें in the agricultural output. Next हमारे पास है use of the chemical fertilizers. The use of the H V Y seeds requires the use of fertilizers. जो यूज़ करा जाता है एच वी वाई सीड्स का, उसमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है, फर्टिलाइजर्स की। As the H V Y increase so did the use of chemical fertilizers. जैसे कि जैसे अब एच वी वाई सीड्स का यूज़ जो है वो बढ़ने लगा, उस वजह से केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ भी है वो भी बढ़ने लगा, क्योंकि एच वी वाई सीड्स के साथ हमें फर्टिलाइजर्स की रिक्वायरमेंट रहती है। और इसीलिए एस्टिमेट करा गया, फर्टिलाइज़र एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने बताया कि ऑलमोस्ट 293.69 लाख tons of the chemical fertilizer है वो इंडिया में कंज्यूम करा गया ड्यूरिंग द पीरियड 2019 से 20 के बीच में इतनी कंजप्शन हुई हमारे पास फर्टिलाइज़र्स की। नेक्स्ट जो आता है हमारे पास थर्ड पॉइंट जो आ जाता है, use of the insecticides and pesticides for the crop production. अब एच वी वाई टेक्नोलॉजी के एलिमेंट्स में हमारे पास थर्ड ये है, along with the fertilizers, the use of HVY also requires the use of pesticides to protect the crop against pests and disease. अब फर्टिलाइज़र्स के साथ साथ हमें पेस्टिसाइड्स की ज़रूरत थी। क्यों थी? हमारे क्रॉप्स को डिसीज़ और पेस्ट से, कीट पतंगों से बचाने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ी थी? पेस्टिसाइड्स की। जो 14 सेंट्रल प्रोटेक्शन सेंटर्स जो थे वो सेटअप करे गए। 14 सेंट्रल प्लांट प्रोटेक्शन सेंटर, ये देखना एमसीक्यू में पक्का आएगा कि कितने जो प्रोटेक्शन सेंटर्स हैं वो सेटअप करे गए, उसका उसका आंसर कितना आएगा 14। For the crop protection integrated pest management programme was adopted क्रॉप के प्रोटेक्शन के लिए अब ये भी क्वेश्चन हमारे पास आ सकता है कि कौन सा प्रोग्राम अडॉप्ट करा गया था एच वी वाई टेक्नोलॉजी के साथ, तो वो आएगा पेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम अडॉप्ट करा गया हमारे पास एच वी वाई टेक्नोलॉजी के साथ। Expansion of the irrigation facilities, H V Y seeds need to be deeply irrigated. अब जो एच वी वाई सीड्स हैं उसके यूज़ के साथ हमें क्या चाहिए, उनको इरिगेशन फैसिलिटी भी चाहिए। To cope with the need several major और minor irrigation projects were launched across the different parts of the country. और इसके साथ साथ इसको पूरा करने के लिए इसकी नीड को जो छोटे छोटे माइनर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स और मेजर, बड़े भी और छोटे भी जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लॉन्च करे गए across the different parts of the country. Country के जगह जगह पर different parts of the country उसको लॉन्च करा गया। It is a significant that while in 1951 barely जो 17% ऑफ द लैंड जो था परमानेंट इरिगेशन के अंडर था वो इंक्रीज होके कितना हो गया 45% ड्यूरिंग द प्लान पीरियड। अब जो इस वजह से हमारे पास जो 17% जो लैंड आता था इरिगेशन के अंदर उसको इंक्रीज़ कर दिया गया। इतना ज़्यादा उस प्रोजेक्ट ने हमारे पास राइज दिखाया कि वो जो परमानेंट इरिगेशन के अंदर अब कितना लैंड आने लग गया, 45% ऑफ द लैंड। अब हमारे पास जो नेक्स्ट था, हमारे पास जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ उसको भी क्या कर दिया गया, दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया। पहला फेज़ जो है मिड सिक्सटीज़ से मिड सेवेंटीज़ तक और दूसरा फेज़ जो है हमारे पास मिड सेवेंटीज़ से मिड एटीज़ तक। तो फर्स्ट में क्या हुआ था हम देखते हैं। During the phase scope of the green revolution was restricted largely to wheat and rice growing regions of the country. These included the states of Punjab, Andhra Pradesh and Tamil Nadu. This is because the HVY seeds require the regular supply of water in addition to use the fertilizers and pesticides in the correct proportion. In the first phase, only the farmers who had financial resources to purchase inputs were able to reap the benefits, and therefore the revolution was restrict-, restricted to the affluent areas of the country. अब जो फर्स्ट फेज था उसमें ये हुआ था कि जो वो फर्स्ट फेज़ में जो ग्रीन रेवोल्यूशन था वो सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड था लार्जली वीट और rice growing regions of the country. जो रीजन्स हमारे पास सबसे ज़्यादा वीट और राइस ग्रो करते थे सिर्फ वहीं तक ही सीमित था। और इसमें क्या आती, कौन सी स्टेट्स इंक्लूडेड थी, पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। अब जो हमारे पास एच वी वाई सीड्स थे उसको क्या चाहिए था, कंटिन्यूस और regular supply of the water भी चाहिए था, फर्टिलाइजर्स का यूज़ भी चाहिए था और पेस्टिसाइड्स भी चाहिए था इन द करेक्ट प्रोपोर्शन। और ये सिर्फ वही फार्मर्स कर पाए जिनके पास पूरे फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे, क्योंकि अगर आपके पास पैसा होगा तो ही आप फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स और एच वी वाई सीड्स को ले सकोगे, बिना पैसे के तो आप उनको ख़रीद नहीं सकोगे ना। और यही हुआ कि इसी वजह से सिर्फ जो फार्मर्स थे जो एफ्लुएंट फार्मर्स थे, रिच फार्मर्स थे, वही सिर्फ इसका बेनिफिट लेने के काबिल रहे थे। और इसी वजह से ये रेवोल्यूशन था जो रिस्ट्रिक्टेड था to the affluent areas of the country. अब एफ्लुएंट एरियाज़ में ये आएगा ग्रुप ऑफ द पीपल जिनके पास great deal of the money है, जिनके पास बहुत सारा पैसा था, या फिर वो जिनके पास, इसका मतलब एफ्लुएंट का मतलब होता है एक फ्री फ्लो, जिसको हम कह सकते हैं कि जो वाटर की सप्लाई थी वो भी एक फ्रीली फ्लो में थी, सिर्फ वही इस फेज़ का जो है ग्रीन रेवोल्यूशन का जो फ़ायदा है वो उठा पाए थे। तो उसको अगर हम ब्रीफली करें तो ये क्या था, सिर्फ कुछ स्टेट्स तक रिस्ट्रिक्टेड था जो कि पंजाब, हरियाणा और आंध्र प्रदेश थी। और क्रॉप्स की बात करें तो हम सिर्फ वीट और राइस तक ही था। और यह सिर्फ इसका फ़ायदा उठाने वाला कौन था, रिच फार्मर्स थे जिनके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज।
अब नेक्स्ट जो आता है वो हमारे पास आता है second phase of the green revolution. इसमें अब क्या है हम देखते हैं।
During this phase, the impact of the Green Revolution became widespread, covering most of the areas of the country and larger number of the crops. During the second phase, the government provided loans to the small farmers at a very low interest rate and subsidized fertilizer, pesticides, making the modern equipment accessible to the small farmers. As a result, Green Revolution covered the small land holders as well. Thus, it was owing to invention by the government that the benefits of the Green Revolution accrued to the small farmers as well. अब इसमें क्या करा गया, जो काम फर्स्ट फेज़ में नहीं हुआ वो काम किसमें करा गया, सेकंड फेज़ में। सेकंड फेज़ में ऐसा हुआ कि जो ग्रीन रेवोल्यूशन था उसने किस एरिया को कवर करा, larger area of the country, उसको most areas of the country को कवर करा गया और larger number of the crops. ये सिर्फ वीट और राइस तक ही रिस्ट्रिक्टेड नहीं था, अब ये और भी क्रॉप्स तक जो है पहुँचने लग गया। इसमें गवर्नमेंट ने क्या करा, जो स्मॉल फार्मर्स थे, छोटे फार्मर्स थे, पुअर फार्मर्स थे, उन्हें लो रे इंटरेस्ट रेट के ऊपर, लो इंटरेस्ट रेट के ऊपर उन्हें मनी प्रोवाइड की, उन्हें सब्सिडाइज फर्टिलाइजर्स दिए, पेस्टिसाइड्स दिए, ताकि वो भी इस चीज़ का क्या है फ़ायदा उठा सकें। Making the modern equipment accessible to the small farmers. उन्होंने मॉडर्न इक्विपमेंट्स जो भी थे उस टाइम के वो स्मॉल फार्मर्स को एक्सेसिबल कराए, उन्हें प्रोवाइड कराए। एज अ रिजल्ट जो ग्रीन रेवोल्यूशन था उसने स्मॉल लैंड होल्डर्स को भी कवर कर लिया था, एक तरह से उनको भी इस रेवोल्यूशन का हिस्सा बना लिया था। This was owing to the intervention by the government that benefits of the Green Revolution accrued to the small farmers as well. अब गवर्नमेंट के इंटरवेंशन की वजह से, गवर्नमेंट के स्टेप की वजह से क्या हुआ था, ग्रीन रेवोल्यूशन का फ़ायदा कौन उठा पाए थे, स्मॉल फार्मर्स भी उठा पाए थे। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे जो ग्रीन रेवोल्यूशन की लिमिटेशंस थी और क्या उसकी एडवांटेजेस थी।
पढ़ा वो इस वीडियो में वो ये था कि एग्रीकल्चर के की जो बैकवर्डनेस थी और जो स्टेगनेंटनेस थी वो क्यों थी और इसकी वजह से गवर्नमेंट ने कौन से रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट करे, वो थे लैंड रिफॉर्म्स और टेक्निकल रिफॉर्म्स। जो लैंड रिफॉर्म्स में थे उसके अंदर कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स थे, जैसे कि abolition of intermediary, ceiling of land holdings, consolidation of holdings, regulation of rent और कोऑपरेटिव फार्मिंग। और हमने वहीं ये पढ़ा कि जो लैंड रिफॉर्म्स थे उसकी लिमिटेशंस क्या थी, वो किस तरह से इम्प्लीमेंट हुआ था हमारी कंट्री के अंदर। और फिर हमने पढ़े टेक्निकल रिफॉर्म्स, टेक्निकल रिफॉर्म्स क्या थे, एच वी वाई टेक्नोलॉजी क्या थी और ग्रीन रेवोल्यूशन क्या। और हमने फिर पढ़े elements of the H V Y technology के क्या एलिमेंट्स थे और ग्रीन रेवोल्यूशन की टू फेजेस। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसकी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस, यानी कि इसकी लिमिटेशंस और उसका सिग्निफिकेंस हम लोग करेंगे कि क्या था। तो इस चैनल को जल्दी से जल्दी अपने सब्सक्राइब कर लें और भी ज़्यादा लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशंस के लिए, और लाइक कर दें वीडियो को और शेयर भी करना ना भूलें।